राजगढ़ कस्बे में जगह जगह बने हुए नाले नालियों में भारी मात्रा में कचरा एवं गंदगी जमा होने के बावजूद उन्हें साफ नहीं किए जाने से आगामी आने वाले बरसात के मौसम में आमजन को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। राजगढ़ बचाओ जिला बनाओ समिति के संयोजक एडवोकेट भूपेंद्र शर्मा, भारत विकास परिषद के अध्यक्ष पद्मा गोयल, सचिव रश्मि विजय, राजगढ़ वैश्य महिला समिति के अध्यक्ष कृष्णा अग्रवाल ने बताया कि गत दिनों उनके द्वारा नगरपालिका अध्यक्ष सतीश दुहारिया, नगरपालिका अधिशासी सुमेर सिंह मीणा, अधिकारी, उपखंड अधिकारी सीमा खेतान, विधायक मांगीलाल मीणा एवं भाजपा नेता बनाराम मीणा को लिखित में कुछ एनीकटों की मरम्मत, साफ सफाई तथा कस्बे की गंदगी, कीचड़ से अटे नाले नालियों को बरसात से पहले सफाई करने की मांग की गई थी, लेकिन अभी तक इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया गया है, जिससे कस्बे के नाले नालियों में गंदगी एवं कीचड़ भरी हुई है, जिससे आने वाले बरसात के मौसम में आमजन को परेशानियों के साथ संक्रमण रोग फैलने की संभावनाएं बनती जा रही हैं। इधर नगरपालिका अध्यक्ष सतीश दुहारिया ने बताया कि पालिका प्रशासन द्वारा एवं उनके द्वारा भी संबंधित कर्मचारियों एवं सफाई ठेकेदार को तीन दिन पहले नाले नालियों को शीघ्र सफाई करने के आदेश दे दिए हैं। उन्हें पुनः अवगत करा कस्बे के एनीकटों और नाले नालियों को शीघ्र साफ करा दिया जाएगा।